आदरणीय बंधुओं, माताओं व मेरी प्यारी बहनों, राधे राधे। आप सभी का हमारे YouTube channel JeevanKiDhaara पर बहुत बहुत स्वागत है। बंधुओं, आज हम इस वीडियो में छोटे से ठाकुर बांके बिहारी जी की कृपा की कथा सुनेंगे, जिसे सुनने व सुनाने वाले का साथ बिहारी जी कभी नहीं छोड़ते। कथा सुनने के बाद यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। वीडियो को शेयर व लाइक भी जरूर करें। कथा के अनुसार वृंदावन में एक गरीब ब्राह्मण अपने परिवार के साथ रहता था। ब्राह्मण का वृंदावन के ठाकुर बांके बिहारी जी के साथ असीम प्रेम था। वे सदा ही उनकी सेवा में तत्पर रहता। बिहारी जी के दर्शन किए बिना उसे चैन नहीं आता था, इसलिए वह प्रत्येक दिन नियम के साथ सुबह शाम उनके दर्शन करता और मुख्य पुजारी जी की तरफ से जो भी सेवा करने को दी जाती वह खुशी खुशी करता। ऐसे ही समय बीत रहा था और एक दिन ऐसा आया जब बिहारी जी की कृपा से ब्राह्मण की पुत्री का विवाह तय हो गया। ब्राह्मण बड़ा प्रसन्न था, पर कहते हैं ना कि भगवान अपने सच्चे भक्तों की परीक्षा समय समय पर लेते रहते हैं। उस ब्राह्मण के साथ भी ऐसा ही हुआ। बेटी की शादी वाले दिन ही मंदिर के मुख्य पुजारी जी ने मंदिर में होने वाले भंडारे में ब्राह्मण देव की सेवा लगा दी। यह सुन ब्राह्मण थोड़ा परेशान हो गया। अब क्या करे, बेटी की शादी भी नहीं छोड़ सकता था और ना ही बिहारी जी की सेवा से हट सकता था। उसने सोचा, चलो इस विषय पर अपनी पत्नी से बात करेगा। यह सोच वह घर पहुंचा, जाकर हाथ मुंह धोए, भोजन पानी किया और फिर अपने कमरे में चला गया। पत्नी ने जाकर पूछा, आज कुछ उदास हो? तब ब्राह्मण ने कहा, बिहारी जी की कृपा से हमारी बेटी का विवाह अच्छे घर में संपन्न होने जा रहा है, लेकिन एक बात है जो मैं तुमसे कहना चाहता हूँ। पत्नी ने कहा, कहो। वह हिचकिचाता हुआ बोला कि जिस दिन हमारी बेटी का विवाह है उसी दिन पुजारी जी ने मंदिर में होने वाले भंडारे में मेरी सेवा लगा दी है और तुम जानती हो मैं बिहारी जी की सेवा से नहीं हट सकता। यह सुन पत्नी कहने लगी, आप भी कैसी बातें करते हो, भंडारे की सेवा तो सदा ही करते रहोगे, पर बेटी का विवाह रोज थोड़े ही होगा। आप मुख्य पुजारी जी से कहकर उस दिन किसी और की सेवा लगवा दो। यह कहकर वह दूसरी तरफ मुंह करके सो गई और ब्राह्मण ने भी बिहारी जी को याद करते हुए अपनी आंखें बंद कर ली। विवाह का दिन आया और उस दिन ब्राह्मण मुंह अंधेरे बिना किसी को कुछ कहे यह कहता हुआ मंदिर की तरफ चल पड़ा कि बिहारी जी सब संभाल लेंगे। वह मंदिर पहुंचा और उस दिन भी ब्राह्मण ने भंडारे में सेवा पूरे तन मन से की। शाम हुई, भंडारे का काम समाप्त कर बिहारी जी के दर्शन कर वह घर की ओर चल पड़ा। घर पहुंचा, उसने देखा सब प्रसन्न हैं। पत्नी का व्यवहार भी उसके साथ पहले जैसा ही है। उसने उससे कोई शिकवा शिकायत नहीं की। ब्राह्मण ने भी गड़े मुर्दे उखाड़ना ठीक न समझा और सब कुछ पहले जैसा चलता रहा। कुछ दिनों बाद बेटी के विवाह की फोटो बनकर आई। ब्राह्मण ने सोचा, विवाह में तो शामिल हुआ नहीं, चलो इन्हें देखकर ही प्रसन्न हो लेता हूँ। परंतु जैसे ही ब्राह्मण ने शादी की तस्वीरें देखी तो उसने देखा हर तस्वीर में वो शामिल है। यह देख ब्राह्मण फूट फूट कर रोने लगा और कहने लगा, हे प्रभु, यह आपकी कैसी कृपा है। हे बिहारी जी, मैं जान गया कि जो आपकी भक्ति करता है आप उसे किसी भी परिस्थिति में अकेला नहीं छोड़ते, सदैव उसके साथ खड़े रहते हो। और वह मन ही मन अपने बिहारी जी को याद करता हुआ और उनको धन्यवाद देता हुआ निद्रा के वशीभूत हो गया। इस प्रकार जो भी भक्त अपने भगवान में पूर्ण श्रद्धा भाव रखते हुए उन पर विश्वास रखते हैं, भगवान उनका साथ कभी नहीं छोड़ते। बोलो बांके बिहारी लाल की जय। बंधुओं, बांके बिहारी जी की शुभ कृपा आप व आपके परिवार पर सदा बनी रहे। आपका घर आंगन खुशियों से महकता रहे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।